नमस्कार दोस्तों, हरियाणा में गृह मंत्री अनिल विज मुख्यमंत्री मनोहरलाल खट्टर के लिए और भारतीय जनता पार्टी हाई कमान के लिए भी सिरदर्द बन गए हैं। सिरदर्द इसलिए बन गए हैं क्योंकि उन्हें इस बार गृह मंत्री बनाया गया था। खट्टर की पिछली सरकार में वो हेल्थ मिनिस्टर थे, कुछ और डिपार्टमेंट उनके पास थे, लेकिन चूंकि इस बार दस मंत्रियों में से आठ चुनाव हार गए और अनिल विज समेत केवल दो ही जीत दर्ज कर पाए, इसलिए अनिल विज को गृह मंत्री बनाया गया। ये उनका इनाम समझ लीजिए या उनकी वरिष्ठता समझ लीजिए। वो छः बार के एमएलए हैं और पिछली सरकार जब बन रही थी, यानी भारतीय जनता पार्टी की राज्य में जो पहली सरकार बन रही थी, उस समय भी उन्होंने ये दावा किया था कि चूँकि वो सबसे सीनियर हैं इसलिए मुख्यमंत्री पद पर उनका दावा बनता है। पर चूँकि मनोहरलाल खट्टर संघ की भी पहली पसंद थे और नरेंद्र मोदी और अमित शाह की भी पहली पसंद थे, इसलिए चीफ मिनिस्टर वो बन गए और अनिल विज को हेल्थ से और कुछ दूसरे डिपार्टमेंट से संतोष करना पड़ा। उस समय कैप्टन अभिमन्यु, ओपी धनखड़, रामविलास शर्मा, कई बीजेपी नेता मुख्यमंत्री पद की दौड़ में थे, लेकिन राज्य में पहले बीजेपी मुख्यमंत्री बनने का सौभाग्य मिला manohar lal खट्टर को। 2019 में हरियाणा में चुनाव हुए थे, दोबारा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, लेकिन 2014 में जिस भाजपा को सैंतालीस सीटें मिल गई थी नब्बे के सदन में, उसको इस बार 40 सीटें मिल पाई और इस बार भाजपा को सरकार बनाने के लिए जननायक जनता पार्टी का सहयोग लेना पड़ा। dushyant chautala जो om prakash chautala के पोते हैं और देवीलाल के परपोत्र हैं, उनको डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाना पड़ा। सरकार बन गई है, सरकार चल रही है, लेकिन सीआईडी महकमे को लेकर अनिल विज लगभग रोज़ाना अखबारों में बयानबाजी कर रहे हैं और मीडिया भी उनके पीछे लगा रहता है, उनकी इस कमज़ोर नस को समझता है कि उनको सुर्खियां बटोरने की बीमारी है और इसका पूरा फ़ायदा मीडिया भी उठा रहा है और जो विपक्षी दल हैं वो भी उठा रहे हैं। ये सीआईडी का झगड़ा शुरू कैसे हुआ? अनिल विज ने चुनाव को लेकर जो आमतौर पर राज्यों की सीआईडी एक अपना आकलन बनाती है, वो रिपोर्ट तलब की थी। रिपोर्ट आने में काफ़ी समय लग गया, उनको रिमाइंडर भेजने पड़े। रिपोर्ट आ गई तो उससे संतुष्ट नहीं हुए, उसको एक नोट लगा करके वापस भेजा।
और उसके बाद पता चला कि जो वेबसाइट अपडेट की गई थी उसमें जो सीआईडी विभाग है ये होम मिनिस्ट्री के बजाय सीएमओ के साथ क्लब करके दिखाया गया और इसी के बाद से झगड़ा शुरू हुआ। अनिल विज ने बयान दागने शुरू कर दिए। उन्होंने कहा कि कुछ ब्यूरोक्रेट नहीं चाहते हैं कि सीआईडी होम मिनिस्ट्री के पास रहे, हमारे पास रहे। उन्होंने कहा कि बिना सीआईडी के होम मिनिस्ट्री का मतलब क्या है और होम और गृह मंत्री का भी क्या मतलब रह जाता है। इसके बाद मुख्यमंत्री ने उनको बुलाया, बात की, लगा कि मसला सुलझ जाएगा पर सुलझ नहीं रहा है। और बताते हैं कि मामला भाजपा नेतृत्व यानी अमित शाह और नरेंद्र मोदी तक पहुंच गया है, क्योंकि हाल में अनिल विज ने ये बयान दे दिया कि सीआईडी भी ले लो और जो होम मिनिस्ट्री मुझे दी गई है ये भी ले लो। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि सीएम ही सुप्रीमो हैं और वो ही फैसला करेंगे, लेकिन जिस तरह के बयान वो सीआईडी को लेकर के, होम मिनिस्ट्री को लेकर के, मुख्यमंत्री को लेकर के और ब्यूरोक्रेट्स को लेकर के दे रहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि एक कसीदगी का माहौल पैदा हो गया है। और जो एक रीति नीति रही है आमतौर पर भाजपा सरकारों की कि इस तरह की खींचातानी मंत्रियों में और मुख्यमंत्रियों में होती नहीं है। बड़े अनुशासित तरीके से वो काम करते हैं। कहीं कोई मसला आता भी है तो उसको पर्दे के पीछे ही सुलझा लिया जाता है, निपटा लिया जाता है। लेकिन अनिल विज को चूँकि मीडिया में, सोशल मीडिया में भी सक्रिय रहने की बीमारी है तो वो सक्रिय हैं। ये मसला कैसे सुलझेगा, अनिल विज गृह मंत्री रहेंगे या नहीं रहेंगे, ये तो भविष्य के गर्भ में छिपा है। लेकिन जो एक राज्य के पूर्व गृह मंत्री हैं संपत सिंह, जो आजकल भारतीय जनता पार्टी में ही हैं, ये om prakash chautala की सरकार में गृह मंत्री हुआ करते थे, उनका बयान आया है और उनका कहना है कि अकेले हरियाणा की बात नहीं है, अलग-अलग राज्यों में जो सीआईडी महकमा है वो गृह मंत्री के अधीन ना होकर के आमतौर पर मुख्यमंत्री के ही अधीन होता है और जो खुफिया विभाग है वो मुख्यमंत्री को ही रिपोर्ट करता है। तो देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि अनिल विज और मुख्यमंत्री के बीच जो खींचतान चल रही है और जो बयानबाजी चल रही है, बयानबाजी भी एक तरफा ही चल रही है। मुख्यमंत्री तो आमतौर पर इस मामले में कोई बयान दे नहीं रहे हैं, खामोश हैं।
तो इसका भविष्य क्या होगा, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। लेकिन जिस तरीके से मनोहर लाल खट्टर के नेतृत्व वाली ये दूसरी सरकार चल रही है, उसमें सब कुछ ठीक ठाक नहीं लग रहा है। जो इसकी सहयोगी पार्टी है, यानी जननायक जनता पार्टी, उसमें भी असंतोष के सुर देखे गए हैं। नारनौंद में कैप्टन अभिमन्यु को हरा करके जो जेजेपी के विधायक बने हैं राम कुमार गौतम, उन्होंने पिछले दिनों अपने नेतृत्व यानी dushyant chautala पर निशाने साधे हैं और काफ़ी भला बुरा कहा है और ये तक कह दिया है कि इनकी तो कोई हैसियत ही नहीं है। जो दूसरे विधायक जेजेपी के जीते हैं वो मेरी वजह से जीते हैं और वो खुद को मंत्री नहीं बनाए जाने से काफ़ी नाराज़ हैं। बीच में dushyant chautala ने भी उनसे बात की थी, लेकिन हाल फिलहाल में उनके फिर से बयान आने शुरू हुए हैं और ऐसा लग रहा है कि निकट भविष्य में वो भी या तो विधायकी से इस्तीफ़ा दे देंगे या जननायक जनता पार्टी से विदा ले लेंगे। तो ऐसे में जो सूरत हाल पैदा हो रही है हरियाणा में मनोहर लाल की इस दूसरी सरकार में, वो कोई बहुत शुभ संकेत नहीं माने जा रहे हैं। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।